हेलो दोस्तों, नमस्कार। PRAKASH SIR HINDI पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम महात्मा गांधी सेवा प्रेरक जो भर्ती चल रही है उस पर चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, इसमें पचास हज़ार पद हैं, इसके लिए फॉर्म ऑनलाइन पहले हो चुके थे, अब इसके Interview चल रहे हैं। तो दोस्तों, इसके 2 September को, 3 September 2023 को, 4 September, 5 September और 6 September जहां पर भी Interview में प्रश्न पूछे गए हैं और कमेंट्स के माध्यम से हमें प्रश्न प्राप्त हुए हैं, कुछ क्वेश्चंस प्राप्त हुए हैं कि किस प्रकार से क्या Interview लिया जा रहा है और कौन-कौन से क्या प्रश्न पूछे जा रहे हैं, यानी अधिक बार कौन से प्रश्न रिपीट हो रहे हैं। तो 2 September, 3, 5, 4, 5 और 6 September को जो अधिकतर प्रश्न पूछे गए हैं और बार-बार रिपीट हुए हैं और जिन लोगों ने हमें कमेंट्स के माध्यम से बताया कि ये प्रश्न पूछे जा रहे हैं, दोस्तों उन प्रश्नों से संबंधित लेकर के मैं इस वीडियो में उपस्थित हुआ हूं। तो Interview में जो प्रश्न पूछे गए हैं वो प्रश्न इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे। साथियों, जो प्रश्न इस वीडियो में नहीं है, यानी कुछ प्रश्न और बचे हुए हैं जो आपको दूसरे पार्ट में मिलेंगे, तो आप अवश्य ही ये पार्ट भी देखें और सेकंड पार्ट भी देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, महात्मा गांधी सेवा प्रेरक भर्ती में इन 5 दिन में जो प्रश्न पूछे गए हैं उनका ये फर्स्ट वीडियो है। इसमें कौन-कौन से क्या प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी पर हम चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, एंड तक अवश्य बने रहें और वीडियो को पूरा देखें। अवश्य ही आपके लिए ये वीडियो बहुत ही लाभदायक रहने वाला है, यूजफुल रहने वाला है। साथियों, सबसे पहले हम चर्चा कर लेते हैं कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाने हैं। साथियों, योग्यता प्रमाण पत्र आपके पास 10वीं, 12वीं, बीए, एमए, बीएड या इनके अलावा और भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको लेकर के जाने हैं। कक्षा 10 का आपको अवश्य लेकर के जाना है और आ, आपकी जो अंतिम क्वालिफिकेशन है वो भी प्रमाण पत्र आपको अवश्य लेकर के जाना है। मूल निवास प्रमाण पत्र, मतदाता पहचान पत्र, राशन कार्ड, आधार कार्ड, जन आधार कार्ड, जाति प्रमाण पत्र, इतना खैर उपयोगी नहीं है लेकिन फिर भी आपको लेकर के जाना है। और इसके अलावा आपके पास अन्य और भी डॉक्यूमेंट्स हैं जैसे एनसीसी का होगा या अन्य और कोई गेम से संबंधित है, वो भी आप साथ अवश्य लेकर के जाएं। साथियों, आप Interview देने के लिए जाएं और आपका जिस दिन बुलावा आया है उस दिन आप जाएं तो ड्रेस कोड का ध्यान रखें, आपका ड्रेस कैसा है उसका ध्यान रखें, रूम एंट्री का ध्यान रखें। दोस्तों, जैसे आपका नाम बोला जाता है, आपको अंदर बुलाया जाता है, तो बिना पूछे अंदर ना जाएं और अंदर जाकर के जैसे आप एंट्री करते हैं वैसे आप गुड मॉर्निंग कहें।
इसके अलावा बैठने के ढंग का ध्यान रखें, किस प्रकार से आप बैठे हुए हैं तो वहाँ पर ध्यान केंद्रित रखते हुए बैठने की कोशिश करें, सही ढंग से बैठें और सही ढंग से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनका जवाब दें। दोस्तों, इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है Interview में कि आप Interview देने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर आपका ड्रेस कोड का आप ध्यान रखें और रूम में जैसे एंट्री करें तो पूछ करके पूछ करके अंदर जाएं, गुड मॉर्निंग करें सभी सदस्यों से और बैठने का ध्यान रखें। और जब भी आपसे कोई प्रश्न पूछा जाए तो साथियों, प्रश्न पूछा जाए तो यदि उसका जवाब आपके पास है तो आप बहुत ही शांतिपूर्वक उसका जवाब दें। यदि आपको जवाब ध्यान में नहीं है, आप नहीं जानते हैं उस प्रश्न के बारे में कुछ भी, तो आपको वहाँ पर साइलेंट रहना है। साथियों, आप यहाँ पर आपका जो Interview हो रहा है, लोगों ने बताया कि पाँच से दस मिनट के मध्य आपका Interview लिया जा रहा है, वहाँ पर आपको बिठाया जा रहा है कम से कम पाँच मिनट और अधिकतम दस मिनट, इसके बीच में आपको वहाँ पर बैठ कर के प्रश्न पूछा जा रहा है। साथियों, कौन कौन सी क्या प्रश्न वहाँ पर पूछे जा रहे हैं उनके बारे में जो हमें कमेंट्स के माध्यम से कुछ क्वेश्चन मिले हैं उनके बारे में आपको इस वीडियो में बताऊंगा और सेकंड वीडियो में भी जो प्रश्न इस वीडियो के अलावा बचे हुए हैं वो बताऊंगा। इसलिए अवश्य ही दोनों वीडियो आप देखें और इनसे संबंधित कुछ तैयारी भी करके जाएं। तो साथियों, इसके लिए चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर ले, चैनल से जुड़ जाएं ताकि दूसरा वीडियो भी आप तक पहुंच जाए। पहला क्वेश्चन तो साथियों, इसमें सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न तो लोग ये बता रहे हैं कि अपना परिचय दें। स्वयं का परिचय वहाँ पर पूछा जा रहा है कि आप अपना परिचय दें, तो बहुत ही शिद्दत के साथ आप अपना नाम, पिता का नाम, अपना एड्रेस बताएं। हो सकता है तो आप उसके साथ अपनी क्वालिफिकेशन के बारे में बता दें, लेकिन परिचय पूछा जा रहा है तो वहाँ पर आपको योग्यता के बारे में, किसी प्रकार से क्वालिफिकेशन के बारे में नहीं बताना है। लेकिन दूसरा क्वेश्चन ये भी अधिक बार रिपीट किया जा रहा है, योग्यता के बारे में पूछा जा रहा है कि आपकी योग्यता क्या क्या है, आपने कौन सी क्लास कहाँ से पढ़ी, किस स्कूल से पढ़ी, कौन सी यूनिवर्सिटी से पढ़ी, कौन सी कॉलेज से आपने क्या पढ़ा, उसके बारे में आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है। तो यदि ये योग्यता से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है तो अवश्य बहुत ही ध्यानपूर्वक आप इसका जवाब दें। आपने कक्षा दस, बारह, B A, M A, B Ed कहाँ से की थी, उसका सन आपको याद होना चाहिए, उसकी परसेंटेज आपकी याद होनी चाहिए, कौन सी कॉलेज से, कौन सी यूनिवर्सिटी से आपने की थी, वो भी आपके ध्यान में रखना चाहिए। तो साथियों, दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, अपना परिचय दें और योग्यता के बारे में जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं ये अधिक बार रिपीट हो रहे हैं, इनके बारे में आप अवश्य ही ध्यान रखें और पूर्ण तैयारी के साथ जाएं। इसके आगे साथियों, ये प्रश्न भी सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहा है, थर्ड वाला क्वेश्चन भी, महात्मा गांधी सेवा प्रेरक क्या है? महात्मा गांधी सेवा प्रेरक में जिसमें जिसका सिलेक्शन होगा उसका क्या काम, वो क्या काम करेगा, उसका क्या काम होगा, इसके बारे में आप अवश्य जानकारी लेकर के जाएं।
साथियों, आप गूगल पर भी इसको सर्च कर सकते हैं कि महात्मा गांधी सेवा प्रेरक क्या है और इसका क्या काम होगा। साथियों, वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा शॉर्ट में कि महात्मा गांधी सेवा प्रेरक जो भी सदस्य चयन किए जाएंगे, जिनका भी सिलेक्शन होगा, वे राजस्थान सरकार के द्वारा जितनी भी योजनाएं चलाई जा रही हैं उनको धरातल पर लेकर के जाने का उनका काम होगा। कहने का मतलब जो जनता है उनके पास उन योजनाओं को लेकर के जाने का उनका काम होगा, उनके बारे में जनता को जानकारी देनी होगी। इसके अलावा आप इससे संबंधित और भी आप गूगल पर सर्च करें और सर्च करके इससे संबंधित आप जानकारी जुटा लें। और नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों इसमें पूछा जा रहा है कि महात्मा गांधी सेवा प्रेरक क्यों बनना चाहते हैं। आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि महात्मा गांधी सेवा प्रेरक जो भी बनेगा उसमें पैंतालीस सौ रुपये मंथली दिए जाएंगे और इसमें एक साल के लिए खैर ये नौकरी है, लेकिन इसके बाद में आगे बढ़ेगी और बढ़ भी सकती है, हो सकता है भविष्य में ये परमानेंट भी किए जाएंगे। तो महात्मा गांधी सेवा प्रेरक आप क्यों बनना चाहते हैं, इसका क्या कारण है? तो दोस्तों इससे संबंधित आप अपना आंसर सेट करके जाएं, कहीं से भी आप इस प्रश्न के आंसर जुटाने की कोशिश करें। इसके अलावा सबसे ज़्यादा और रिपीट होने वाला क्वेश्चन है कि कोई पांच राज्य सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं के नाम पूछे जा रहे हैं कि राजस्थान सरकार के द्वारा जितनी भी योजनाएं चलाई जा रही हैं उनमें से आप किन्हीं पांच योजनाओं के नाम बताइए। तो दोस्तों पांच योजनाएं आपको वहां पर बतानी है, यानी आपको अनेक योजनाओं के नाम याद रखने हैं, उनसे संबंधित थोड़ी बहुत नॉलेज भी आपको रखनी है। तो आपको इस प्रश्न के ऊपर भी अच्छा फोकस करना है, क्योंकि दोस्तों ये जो भर्ती हो रही है ये भर्ती राज्य सरकार के द्वारा चलाई जा रही जितनी भी योजनाएं हैं उन योजनाओं से संबंधित लेकर के ये आपकी ये भर्ती है, इसमें चयन आपका किया जाएगा, क्योंकि इन योजनाओं का ही जनता को ले जा करके, जनता के पास जा करके आपको जानकारी देनी पड़ेगी। तो दोस्तों कुछ योजनाओं के नाम आपको अवश्य ही याद रखना चाहिए। तो कुछ योजनाएं मैं लेकर के इस वीडियो में उपस्थित हुआ हूं ताकि आपको ज़्यादा किसी प्रकार से कोई माथापच्ची नहीं करनी पड़े। कुछ योजनाएं हैं जिनके बारे में आप अवश्य ध्यान रखेंगे और थोड़ा विस्तार से भी आप जानना चाहते हैं तो गूगल पर देख लें, अन्य और कहीं भी आप इनकी जानकारी ले सकते हैं। साथियों इसमें प्रश्न पूछा जा रहा है कि पांच राज्य सरकार के द्वारा चलाई जा रही योजनाओं के नाम बताइए, लेकिन कुछ सदस्यों से ये भी प्रश्न किया जा रहा है कि इन पांच में से किसी एक योजना का आप विस्तार से हमें समझाइए। तो आप किसी एक या दो योजना के बारे में भी विस्तार से जानकारी गूगल पर ले लें, ताकि आपसे यदि वहाँ पर प्रश्न पूछा जाता है तो आसानी से आप उसका जवाब दे दें। राजस्थान सरकार के द्वारा चलाई जा रही जैसे कुछ योजनाएं मैं लेकर के आया हूं, जैसे इंदिरा रसोई योजना जिसमें आठ रुपये में खाना दिया जाता है, युवा संबल योजना जो कि इसमें भत्ता दिया जाता है, इसमें 21 वर्ष का जो कैंडिडेट्स है और अध्ययनरत है।
कोई भी प्रतियोगी की तैयारी कर रहा है तो उसको भत्ता दिया जाता है। विद्या संबल योजना, मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना। साथियों, जैसे कि इससे संबंधित ही आपसे पूछा जा सकता है कि आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाते हैं दवाई लेने के लिए, दवा लेने के लिए, तो वहाँ पर आपको निःशुल्क दवाई दी जाती है, तो कौन सी योजना के तहत दी जाती है? तो ये योजना भी एक महत्वपूर्ण योजना है, इसके बारे में भी आप ध्यान रख सकते हैं। इसके अलावा हम और योजनाएं के बारे में जानना चाहेंगे, जैसे पालनहार योजना है, जिस भी बालक का माता पिता का निधन हो गया है तो उनसे संबंधित ये पालनहार योजना है। जैसे नरेगा चल रही है, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना है जो शहरों में चल रही है, नरेगा ग्रामीण क्षेत्र में और इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना शहरों में चल रही है। तो कुछ योजनाओं की जानकारी आपको अवश्य रखनी चाहिए। इसके अलावा कुछ और योजनाएँ हैं जो कि मैंने जुटाने की कोशिश की है। और सबसे प्रमुख योजना जो वर्तमान में चल रही है, जैसे मुख्यमंत्री निःशुल्क अन्नपूर्णा फूड पैकेट योजना, जिसमें साथियों सात आइटम अब बांटे गए हैं, दिए गए हैं, जिनको भी राशन मिलता था। इसमें ये प्रश्न पूछा जा सकता है आपसे कि मुख्यमंत्री निःशुल्क अन्नपूर्ण फूड पैकेट योजना में कितने आइटम सम्मिलित थे, कितने आइटम दिए गए। तो शायद आइटम इसमें दिए गए थे। कौन कौन से दिए गए थे? जैसे एक के जी इसमें दाल दी गई, एक के जी चीनी, एक के जी नमक, एक लीटर तेल दिया गया, पचास ग्राम हल्दी दी गई और सौ ग्राम मिर्च का पाउडर दिया गया और इसके अलावा सौ ग्राम धनिया का भी पाउडर दिया गया था। इस योजना के बारे में आप थोड़ी और जानकारी जुटा सकते हैं कि कब से प्रारंभ की गई थी। इसके अलावा कुछ और अन्य योजनाएँ हैं, जैसे वृद्धावस्था पेंशन योजना महिलाओं को पचपन साल बाद में और पुरुषों को अट्ठावन साल बाद में पेंशन दी जाती है। अब एक हज़ार पंद्रह सौ रुपये ये हो चुकी है। जिनकी उम्र अधिक है उनको पंद्रह सौ रुपये और जिनकी उम्र कम है उनको हज़ार रुपये दिए जाते हैं, लेकिन मिनिमम पुरुष और महिला के लिए पचपन अट्ठावन वर्ष इसमें रखी गई है। एक महत्वपूर्ण योजना है महिलाओं से संबंधित भी आपसे कोई योजना, यदि महिला कैंडिडेट है उसको पूछा जा सकता है कि उड़ान योजना क्या है। तो उड़ान योजना महिलाओं को निःशुल्क नैपकिन दी जाती है, उससे संबंधित ये उड़ान योजना है। तो महिला कैंडिडेट इस योजना पर और भी फोकस कर सकते हैं। इसके संबंधित जो जानकारी है वो गूगल से अन्य और कई जगह से जुटा सकती हैं। ये योजना महिलाओं को पूछी जा सकती है। और कुछ कैंडिडेट्स तो कह रहे थे कि महिलाओं से उड़ान योजना के बारे में सबसे अधिक बार प्रश्न किया जा रहा है। इसके अलावा हम दो योजनाओं पर और चर्चा करते हैं, जैसे चिरंजीव दुर्घटना बीमा योजना जिसमें दस लाख हैं और चिरंजीव स्वास्थ्य बीमा योजना जिसमें पच्चीस लाख हैं। दोनों योजनाएँ अलग अलग हैं। यहाँ पर कैंडिडेट्स कंफ्यूज हो रहे हैं। सदस्यों ने बताया, कुछ लोगों ने बताया कमेंट्स के माध्यम से कि चिरंजीव दुर्घटना बीमा योजना जब पूछी जाती है तो बहुत से लोग आंसर पच्चीस लाख दे रहे हैं, बल, बल्कि इसका सही जवाब है दस लाख। और स्वास्थ्य बीमा योजना है इसमें है पच्चीस लाख। तो दोनों को याद रखें, दुर्घटना होती है तो दस लाख, स्वास्थ्य के लिए पच्चीस लाख।
इसके अलावा ये प्रश्न सबसे अधिक बार रिपीट किया जा रहा है साथियों, इसके ऊपर आप अच्छा फोकस रखना। पाँच सात मिनट आपको वहाँ पर बिठाया जाएगा, ये प्रश्न आपसे पुटअप किए जाएंगे क्योंकि अधिक लोगों से अधिक बार ये प्रश्न पूछे जा रहे हैं। जैसे नाम या फुल फॉर्म पूछे जा रहे हैं, यानी कुछ फुल फॉर्म पूछे जा रहे हैं और कुछ नाम आपसे पूछे जा रहे हैं। तो जो नाम पूछे जा रहे हैं जिनकी फुल फॉर्म है वो आप गूगल से सर्च कर सकते हैं और इनसे संबंधित आप जानकारी ले सकते हैं। जैसे कि आपका वार्ड कौन सा है वो संख्या पूछी जा रही है, वार्ड पंच आपका कौन है, सरपंच कौन है, उसका नाम क्या है, उप सरपंच का नाम क्या है, वीडियो की फुल फॉर्म पूछी जा रही है, वीडियो आपके पंचायत में अब कौन है, बीडीओ कौन है, फुल फॉर्म पूछी जा रही है, C B F O, F O, जिला परिषद कौन है, इनकी फुल फॉर्म और इनके नाम पूछे जा रहे हैं। आपका प्रधान कौन है, विधायक कौन है, सांसद कौन है, आपका कलेक्टर कौन है, महिला बाल विकास मंत्री कौन है, ममता भूपेश है। ऐसे कुछ प्रश्न भी पूछे जा रहे हैं। कुछ लोगों ने बताया कि ऐसे प्रश्न भी पूछे जा रहे हैं। राज्यपाल आपका कौन है, कलराज मिश्र है। खेल मंत्री, शिक्षा मंत्री से संबंधित भी प्रश्न यहाँ पर कुछ कैंडिडेट से पूछे गए हैं, तो इनके बारे में भी आप जानकारी रख सकते हैं और रखना भी चाहिए। सातवां प्रश्न है कि राज्य सरकार द्वारा किसानों के लिए चलाई जा रही पांच योजनाओं के नाम पूछे जा रहे हैं। कुछ कैंडिडेट से ये प्रश्न पूछा जा रहा है कि किसानों के लिए राज्य सरकार की तरफ से कौन-कौन सी योजनाएं चलाई जा रही हैं, उनमें से आप किसी पांच योजनाओं के नाम बताइए, तीन योजनाओं के नाम बताइए, इस प्रकार से प्रश्न पूछा जा रहा है। तो जैसे किसानों से संबंधित योजनाएं हैं, किसान मित्र योजना है, तारबंदी योजना है, कृषक साथी योजना है, इनसे संबंधित और भी जो योजनाएं हैं उनके बारे में आप जानकारी जुटा लें और किसी एक योजना के बारे में थोड़ी विस्तृत जानकारी भी ले लें, ताकि यदि पूछा जाए कि किसी एक योजना के बारे में आप विस्तार से समझाइए तो अवश्य ही आप समझा पाएंगे। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है इसमें साथियों, कुछ कैंडिडेट से पूछा गया कि शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है, क्योंकि अभी करंट में मनाया गया था पाँच September को, इसका ध्यान रखना। और गांधी अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है, महात्मा गांधी से संबंधित प्रश्न है ये, महात्मा ओ गांधी दिवस कब मनाया जाता है, अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है, दो अक्टूबर को मनाया जाता है, क्योंकि गांधी जी संबंधित है और हमारी इस भर्ती का नाम भी गांधी जी के नाम पर रखा गया है। स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस से संबंधित प्रश्न पूछे जा रहे हैं। एक कैंडिडेट्स ने बताया था कि सर मेरे से गणतंत्र दिवस पूछा गया कि गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है, तो मैं कंफ्यूज हो गया था और मैंने इसका जवाब पंद्रह अगस्त दे दिया था। तो स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है पंद्रह अगस्त को, क्योंकि हमारा देश आज़ाद हुआ था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। और गणतंत्र दिवस मनाया जाता है छब्बीस जनवरी को, क्योंकि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमारा भारत देश का संविधान लागू हुआ था, इसलिए स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त को और गणतंत्र दिवस छब्बीस जनवरी को मनाया जाता है। साथियों ये कुछ प्रश्न थे जो कि कमेंट्स के माध्यम से मुझे प्राप्त हुए थे। इन प्रश्नों को आप अच्छी तरह अच्छी तरह से तैयार करके जाएं। ये ग्यारह क्वेश्चन हैं। साथियों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इन ग्यारह प्रश्नों में से आपको नब्बे परसेंट इन प्रश्नों में से प्रश्न पूछे जाएंगे। साथियों, हो सकता है एक कोई क्वेश्चन अलग तरीके से आपको पूछ लिया जाए, वरना यहीं से अधिकतर प्रश्न पुटअप किए जा रहे हैं। तो आप इन प्रश्नों से संबंधित अच्छी तैयारी के साथ जाएं और सही ढंग से बैठें और जवाब दें। और जिसका भी जवाब आपके पास नहीं है तो आप मौन रहें, शांत रहें, साइलेंट रहें। आपको वहाँ पर मना करने की या गलत सलत बताने की कोई आवश्यकता नहीं है। सॉरी सर बोल सकते हैं आप, सॉरी सर, तो समझ जाएंगे कि इसका आंसर इसके पता नहीं है। तो दोस्तों, अवश्य ही आप इस वीडियो को देखेंगे, देख करके आपको आपका जो Interview है वो एक बहुत ही अच्छा Interview होगा। साथियों, आशा करता हूं कि आप सभी का, जिसने भी इस वीडियो को देखा है, आपका चयन हो। दूसरा वीडियो भी जो कुछ और प्रश्न मेरे पास हैं या अन्य और कुछ प्रश्न और कमेंट्स के माध्यम से जो प्राप्त होंगे, वो अवश्य ही मैं आपको दूसरा वीडियो भी बना करके आप तक शेयर करूंगा। साथियों, लेकिन उस वीडियो को प्राप्त करने के लिए या ऐसे ही न्यूज़ प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन क्लिक करके ऑल पर क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। साथियों, जो कैंडिडेट्स इस वीडियो को देख रहे हैं और आपका पहले वीडियो, आपका पहले Interview हो चुका है या इस वीडियो को देखने के बाद में आपका Interview होता है, तो आप इस चैनल पर आकर के अवश्य ही इस वीडियो में कमेंट करके अवश्य बताएं कि आपसे कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए। साथियों, क्योंकि अन्य जो भी कैंडिडेट्स हैं उन कैंडिडेट्स के पास यदि वो प्रश्न जाते हैं तो उनका भला होता है, तो बहुत अच्छी बात है। साथियों, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करना। आपको ये वीडियो कैसा लगा लाइक अवश्य करें। जितने भी कैंडिडेट्स आपसे संबंधित हैं, जुड़े हुए हैं, उनके पास इस वीडियो को आप टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक के माध्यम से सेंड करें। धन्यवाद।